नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube चैनल Bharat Jain पर। आज का जो Video है बहुत ही जबरदस्त है और इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की तारीख में Solar एनर्जी के बारे में पूरे इंडिया के अंदर, पूरे वर्ल्ड के अंदर बातें चल रही है, लेकिन हम आज भी कंफ्यूज हैं कहीं ना कहीं, और हमारे एक आम आदमी के दिमाग में कई सारे सवाल है और उन सवालों के जो सॉल्यूशन है वो परफेक्टली कई बार मिलते हैं, कई बार नहीं मिलते हैं। बहुत सारी चीजें क्रिएट हो रही है यहाँ पर। तो मैंने सोचा कि क्यों ना कि एक ऐसा Video, एक ऐसा इंफॉर्मेटिव Video बनाया जाए जिसके अंदर आम लोगों के जो नॉर्मल क्यूरियोसिटी वाले जो सवाल होते हैं उन सवालों के जवाब लेकर मैं आया हूं इस Video के अंदर। तो पूरे Video को अंत तक देखिएगा, क्योंकि हर एक सवाल आपके काम से या फिर आप Solar लगाएंगे या नहीं लगाएंगे, लगाएंगे तो कैसे लगा, उससे रिलेटेड है। सो दोस्तों आ, सबसे पहली बात, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करना है, Video को लाइक करना है, और जो लोग Solar के अंदर या फिर हमारी प्रकृति के अंदर इंटरेस्टेड है, उसको बचाने में कुछ अपना चाहते हैं, तो उन लोगों को ये Video शेयर जरूर करिएगा। सो दोस्तों बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं हमारे इस इंटरेस्टिंग Video को। दोस्तों सबसे पहले जब भी हम लोग Solar की बात करते हैं कि Solar लगाना है, तो पहला दिमाग में ये आता है भाई लगाना क्यों है, Solar में क्यों लगाओ, क्यों मैं इतना इन्वेस्टमेंट करूं। तो सबसे पहली चीज यहां पर निकल के आती है, हमारा जो मोटिवेशन होता है, कोई भी चीज हम हमारे घर के अंदर लाते हैं तो वो हमारी लाइफ के अंदर कितना इंपैक्ट करती है, कितना रोल क्रिएट करती है। तो सबसे पहली बात तो फाइनेंशियल बेनिफिट्स है, जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि अगर आप Solar लगाते हैं तो पूरे Solar का जो प्रोजेक्ट है ओवरऑल मैं एक एवरेज बता रहा हूं कि अगर चार साल के अंदर, तीन से चार साल, पांच साल के अंदर पूरे Solar की कॉस्ट आपको निकल जाती है, मतलब आपने जितना भी इन्वेस्टमेंट किया हो, और उसके बाद में जो Solar चलता है, मतलब इसकी अभी तक जो लाइफ मानी जा रही है पच्चीस साल तो मिनिमम है, क्योंकि पच्चीस साल की तो वारंटी यहां पर कंपनी जो Solar बनाती है वही दे रही है, तो बट ऑब्वियस है कि उससे ज्यादा भी चल सकता है। इसके बाद में चार साल के बाद में आप फ्री हो जाइए कि आपको बिजली का कोई बिल आएगा। सो ये one of the best investment माना जा रहा है कि आप सिर्फ चार साल तक कोई चीज के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं और इसके बाद में आपको बस घर बैठकर खाना है। सो इसी तरह का ये कुछ Solar पूरा प्लान है। दूसरी चीज कि आप इन्वायरमेंटल को हेल्प कर रहे हो। हर जगह पर बातें चल रही है कि हमें पॉल्यूशन से बचना है, हमें हमारी प्रकृति को बचाना है, हमें हमारी हेल्थ के बारे में सोचना है। तो ये आपका एक अच्छा कदम होता है जब आप Solar के अंदर जाते हो, क्योंकि Solar से जो एनर्जी जिसको बोलते हैं वो ग्रीन एनर्जी निकलती है, यानी कि कोयल का जो उत्सर्जन होता है वो यहां पर नहीं होता है। सो इस वजह से भी हमें Solar के अंदर जाना चाहिए और आगे आने वाले समय के अंदर Solar ही हमारे लिए एनर्जी का one of the best source होगा। क्यों? क्योंकि हम लोग तो नेचुरल जो हमारे सूर्य देवता हैं उनकी जो हमारे पास में किरणें आ रही है, हम उससे बिजली का उत्पादन कर रहे हैं। अब दोस्तों सबसे पहले सवाल पे चलते हैं। ये तो मैंने आपको बेनिफिट के बारे में बता दी कि क्या बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं अगर मुझे अपने घर पे Solar लगाना है या फिर आपको आपके घर पे Solar लगाना है। तो हमारे दिमाग में सबसे पहले सवाल ये आता है कि यार क्या मैं अपने घर पे Solar लगा सकता हूं?
अगर मैं लगा सकता हूं तो मुझे कितना स्पेस चाहिएगा और मैं कहां लगा सकता हूं, क्योंकि कुछ लोग तो हमारे यहां पर नॉर्मल रो हाउस में रहते हैं जिनका जमीन का घर है, और बहुत सारे लोग हमारे यहां पर बिल्डिंग्स में भी रहते हैं। अब बिल्डिंग पांच माले की भी होती है, दस माले की भी होती है और अलग-अलग होती है। दोस्तों ये जब आप रेसिडेंशियल के अंदर जब भी हम एप्लीकेशन करते हैं Solar Panel लगाने के लिए, तो इस एप्लीकेशन के अंदर आपके नाम की, जैसे कि टेरेस है तो आपके नाम का घर होना चाहिए, उसके साथ साथ में आपके नाम का प्रॉपर्टी टैक्स जिसको बोलते हैं, वेरा बिल बोलते हैं, ठीक है, वो आपके पास में होना चाहिए। और जो लाइट बिल आपका जो आ रहा है वो भी आपके नाम का होना चाहिए। तो जिसके नाम पे होगा उसके नाम पे ही Solar को अलॉटमेंट किया जाता है। दूसरी चीज, अगर आप फ्लैट में रहते हैं तो उन लोगों के लिए थोड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि जो टेरेस है, क्योंकि Solar है तो Solar तो बट ऑब्वियसली आप आपके फ्लैट के अंदर बालकनी में तो लगा नहीं पाओगे ना, उसको हम कहाँ लगाते हैं, हम टेरेस पे लगाते हैं, टॉप पे लगाते हैं। तो जब आप टॉप पे लगाते हो और आप फ्लैट में रह रहे हो तो वो आप आपके पर्सनल नहीं लगा पाओगे। पर्सनल लगाने के लिए क्या है कि अगर आपके उस पूरी बिल्डिंग में अगर 20 फ्लैट है तो 20 फ्लैट की नोटराइज्ड एनओसी होगी तो आप आपका पर्सनलाइज लगा सकते हो, लेकिन वो तो आपको पता है कि हमें मिलने वाली नहीं है। तो हाँ, यहां पर एक चीज जरूर कर सकते हो कि अगर आप कोई रेसिडेंशियल बिल्डिंग के अंदर रह रहे हो तो वहां पर सबकी नोटराइज्ड आप जो एनओसी है वो कलेक्ट करके आपके जो कॉमन लाइट बिल्स होते हैं, हर एक बिल्डिंग के अंदर कुछ कॉमन हमारे खर्चे होते हैं, हमारा लिफ्ट चलता है, हमारी पैसेज की लाइट चलती है, हमारे लिए पानी के लिए जो मोटर चलती है, आप उस खर्चे को कटौती कर सकते हो। क्यों? क्योंकि वो भी तो आप ही के मेंटेनेंस का एक पार्ट है ना। क्योंकि जब भी मेंटेनेंस की बात होती है, जो सबसे बड़ा बिल मैंने देखा है वो कहीं ना कहीं हमारा लाइट बिल ही होता है। तो आप यहां पर कॉमन, अगर आपकी पूरी सोसाइटी मानती है, आपकी बिल्डिंग के जितने भी लोग हैं वो अगर ये चीज मानते हैं तो आप इस प्रोसेस के अंदर जा सकते हैं। दोस्तों दूसरा सवाल हमारे सामने यहां पर क्रिएट होता है कि ठीक है चलो हमने ये डिसीजन ले लिया कि हमें Solar लगाना है और मैं अपने यहां पर टेरेस पे लगा सकता हूं, तो अब यह आता है कि यार ये कितनी जगह घेरेगा, मतलब कि जो Solar है वो कोई ऐसी छोटी सी डब्बी तो है नहीं, बहुत बड़ी बड़ी पैनल्स आती हैं इसके अंदर। तो इसके लिए यह है कि आप जो Solar लगाते हो आपके रेसिडेंशियल के अंदर, तो वहां पर हमारे पास में दो तरह की भी Solar Panels अवेलेबल हैं। एक जो Solar Panel है वो आपकी 330 वॉट पिक की आती है और जो दूसरी Solar Panel है वो 550 वॉट पिक की आती है। अब जो three three, three thirty watt peak की जो पैनल आती है वो कंप्लीटली इंडिया में मैन्युफैक्चर होती है और इसकी जो साइज है वो टू इस टू वन है, मतलब 2 मीटर आपके ऐसे मिलेगी, 1 मीटर आपको ऐसे मिलेगी। और इसी Solar Panel के ऊपर आपको Subsidy भी मिलती है, क्योंकि दिमाग में तो यही है ना कि जब आप Solar भी लगा रहे हो तो इसका खर्चा बहुत ज्यादा है, लेकिन यहां पर गवर्नमेंट आपको बहुत इंफेसाइज कर रही है, इन्फ्लुएंस कर रही है कि आप इस तरह की एनर्जी में जाओ और इसके लिए वो आपको फाइनेंशियल बेनिफिट भी देती है। लेकिन जो फाइनेंशियल बेनिफिट है वो आपको पता है कि अगर मेड इन इंडिया प्रोडक्ट होगा तो उसके ऊपर ही मिलता है। तो जी हाँ, ये जो 330 वॉट पिक की जो पैनल है जिसके अंदर करीबन 72 सेल्स आते हैं, आ, वो वाली आप पैनल लगा सकते हो, इसके ऊपर आपको Subsidy मिल जाएगी। अब ये जो, ये जो पैनल है वो करीबन टू बाई वन की है और अगर आप 1 किलो वाट अगर बिजली का उत्पादन करना चाहते हैं, मतलब आपका जो घर का लोड कैपेसिटी है वो मैं आपको अगले वाले सवाल में क्लियर करूंगा, तो आपको अगर समझ लो कि एक किलोवाट लगाना हो तो आपको ऐसी तीन पैनल लगानी पड़ेगी। सो, अगर हमें यहाँ पर अगर एक किलोवाट का प्लांट लगाना हो Solar का, तो आपको जो स्पेस की जो रिक्वायरमेंट होगी वो रहेगी यहाँ पर 80 स्क्वायर फीट की। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पर 330 वॉट पीक वाला जो हमारा पैनल है हम लोग रेसिडेंशियल में उसको यूज करते हैं। लेकिन अगर आप कमर्शियल में जा रहे हो तो मैंने जैसा बताया था आपको कि एक जो दूसरी Solar Panel है that is the 550 watt peak की जो पैनल आती है, लेकिन इसमें आपको Subsidy नहीं मिलती। सो, ये वाली जो पैनल है 550 वॉट पीक की, ये करीबन अगर आप लगाते हो एक किलो वाट के लिए तो आपकी यहाँ पर जो स्पेस की रिक्वायरमेंट है वो ओनली 60 स्क्वायर फीट की रिक्वायरमेंट होती है। सो, आप इसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन कर सकते हो। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि आपको कितने किलोवाट की Solar प्लांट लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों पहले क्या था कि जिसे आप मीटर बिल देख रहे हो तो यहां पर आपको जितना लोड कैपेसिटी बता रहा है आप उसके मुताबिक उतना ही रख सकते थे, यानी Solar Panel आप उतना ही लगा सकते थे। लेकिन पिछले कुछ वक्त में हमने ये देखा, क्योंकि हमारा भी लोड हमेशा बढ़ता रहता है, हमारे घर में भी नई नई चीजें आती रहती है, और दूसरी चीज अगर हमारा ज्यादा अगर हम लोग बिजली का उत्पादन कर पाएंगे तो उससे क्या होगा कि हमें ही बेनिफिट होगा, इवन गवर्नमेंट को भी बेनिफिट होगा और पर्यावरण को भी बेनिफिट होगा। तो अब यहाँ पर ऐसा कुछ लोड कैलकुलेशन नहीं है कि आप इतना ही लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो फोर किलो वाट की है तो फोर किलो वाट की जगह पे आप एट किलो वाट भी लगा सकते हैं, टेन किलो वाट भी लगा सकते हैं, अगर आपके पास में स्पेस है तो। अब आपके दिमाग में एक सवाल और आता होगा, बोले यार तो फिर इसका बिजनेस हम लोग शुरू कर सकते हैं, अगर मेरे पास में पूरा खेत है तो मैं वहां पर बहुत सारे किलोवाट लगा दूं और मैं गवर्नमेंट को बिजली सप्लाई करूं। तो दोस्तों एक्चुअली इसमें क्या है कि जब आप इतना प्लांट लगाएंगे, इतना बड़ा प्रोजेक्ट लगाएंगे तो उसका कॉस्ट बहुत ज्यादा बैठेगा, क्योंकि आप जब रेसिडेंशियल में लेंगे तो ही आपको Subsidy मिलती है। अगर Subsidy के बगैर देखा जाए तो प्लांट थोड़ा सा महंगा पड़ता है, और उसके अकॉर्डिंग ये बिजली आप किसको बेचेंगे, हर किसी को तो बेच नहीं सकते ना। बिजली किसको बेचेंगे, गवर्नमेंट को। अब गवर्नमेंट वो जो बिजली खरीदेगी तो वो आपको जो बिजली आपको, आपको जो रेट में मिल रही है उस रेट में नहीं खरीदेगी, वो खरीदेगी उनकी रेट में, करीबन वो दो रुपए के आसपास यूनिट पड़ता है। तो अगर उस रेट में अगर बिजली जा रही है अगर आपके पास में, तो जो खर्चा है और उसके पीछे का जो इन्वेस्टमेंट है वो वहां पर कोई कैलकुलेशन नहीं बैठता। इसलिए आप आपके दिमाग में ये चीज निकाल दीजिए कि आप आपके नॉर्मल जगह के ऊपर बहुत सारे Solar Panel लगा दोगे और उससे आप गवर्नमेंट को बिजली सप्लाई करोगे और आपके लिए एक बिजनेस खड़ा हो जाएगा। तो आप ये नहीं कर पाओगे। हाँ, आपके खुद के जो कंज्यूम हो रही है जितनी बिजली, उतनी बिजली का उत्पादन करिए, वो आपके लिए one of the best way है। अगला सवाल ये है कि मैंने अभी Subsidy की काफी सारी बात करी, तो ये जो Subsidy है वो क्या है एक्चुअली, और Subsidy कब कैसे और क्या मिलती है। तो दोस्तों ये जो Subsidy है वो सेंट्रलाइज है और कुछ स्टेट के अंदर इंडिया में वहां पर स्टेट Subsidy भी प्रोवाइड की जाती है। अब ये जो Subsidy है वो रेसिडेंशियल प्लान के अंदर ही मिलती है। अगर आपका घर है, आपके खेत हैं, अगर आप वहां पर कुछ लगाना चाहते हैं तो आपको Subsidy मिलेगी। लेकिन अगर आप कमर्शियल, अगर आपकी फैक्ट्री है और वहां पर आप ये लगाना चाहते हैं तो वहां पर गवर्नमेंट की तरफ से आपको Subsidy नहीं मिलेगी। अब ये Subsidy कितनी, किस लेवल तक मिलती है तो मैं आपको एवरेज बता रहा हूं।
कि यहाँ पर ये जो Subsidy है वो एक किलोवाट का अगर प्लान लेते हो, मतलब एक किलोवाट से अगर तीन किलोवाट तक का प्लांट लगा रहे हो आपके घर पर, तो आपको 40 परसेंट मिलती है अप्रॉक्स। और इसके ऊपर अगर आप पांच किलोवाट का लगा रहे हो फिर दस किलोवाट का लगा रहे हो तो एक से तीन किलोवाट तक तो आपको 40 परसेंट मिलेगी, लेकिन इसके ऊपर आप जा रहे हो तो एक से तीन किलोवाट का 40 परसेंट और आपका तीन से लेकर दस तक किलोवाट तक का अगर आप एक्सटेंड करते हो वहां पर आपको 20 परसेंट मिलती है। सो इस तरह से ये Subsidy का एवरेज चलता है। अब दिमाग में ये सवाल आता है, यार Subsidy दे रही है मतलब जरूर ये प्लांट महंगा होगा, तो इसकी जो प्लांट की जो कॉस्ट है वो थोड़ी सी वेरिएबल होती है। मतलब अगर ऐसे देखा जाए तो हर जगह पर ये जो प्राइस है वो गवर्नमेंट के थ्रू फिक्स है, मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो भी वेंडर होगा वो उसके हिसाब से कोट करेगा, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। यहाँ पर गवर्नमेंट के हिसाब से कंप्लीटली उनको एक टेंडरिंग होती है और उसके अंदर एक कॉस्ट है, उतनी ही वो कॉस्ट आपसे ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो आपकी एवरेज जो कॉस्ट जाती है कहीं ना कहीं वो करीबन 45,000 से लेके फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक एक किलोवाट का खर्चा आता है। अब इसके अंदर आपका जो Solar Panel है वो आ गए, उसके साथ में इन्वर्टर्स आ गए, केबल्स आ गए, और उसके साथ में एक चीज और, जब ये जो Solar प्लांट लगाते हैं तो Solar Panel जहां पर लगती है वो फैब्रिकेशन का शेड होता है। अब ये फैब्रिकेशन का शेड भी इसके अंदर इंक्लूड है, जो करीबन सात हजार रुपए का खर्चा होता है एक किलोवाट के पीछे। अब ये डिपेंड करता है आपको कैसे लगाना है, क्या लगाना है, कितना हैवी लगाना है, वो थोड़ा सा उसके ऊपर भी डिपेंड करे। और कई जगह पर तो आपको साइट ऐसी भी मिलेगी जहां पर आप डायरेक्टली ये जो Solar Panel है वो आपकी रूफ के ऊपर ही लगा पाओ, मतलब कि आपको कोई भी शेड की जरूरत नहीं है, आपको कोई शेड नहीं बनाना फैब्रिकेशन का, तो आपका, आपका सस्ते में भी हो सकता है। दोस्तों ये जो अमाउंट हमारे पास में निकल के आ रहा है वो अमाउंट के अंदर जीएसटी भी इंक्लूड है, और इनका जो जीएसटी कैलकुलेशन है, डीप में नहीं जाऊंगा, करीबन 13.8% के आसपास जीएसटी कैलकुलेट होता है। अगला सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि अगर मैं एक बार Solar प्लांट लगा लेता हूं अपने घर पर, तो क्या ये जो बिजली है, मतलब कि अगर चली जाए, अगर लाइट चली गई, तो क्या मैं Solar का जो पावर है वो अपने घर में यूज कर पाऊंगा? मतलब मेरे घर पे कभी भी लाइट नहीं जाएगी? तो दोस्तों यहां पर सवाल का जवाब ऐसा है कि वो चीज नहीं कर सकते। और क्यों नहीं कर सकते इसके पीछे थोड़ा सा डिटेल जाते हैं। एक्चुअली दो तरह के प्लांट है यहां पर इंडिया के अंदर भी फिलहाल, एक होता है ऑन ग्रिड, एक होता है ऑफ ग्रिड, और एक तीसरा और आने वाला है लेकिन अभी उसके बारे में कोई पॉलिसी क्लियर नहीं है, that is the hybrid. On grid plant के ऊपर ही Subsidy मिलती है और वही लोग लगाते हैं। अब ये जो ऑन ग्रिड होता है उसमें क्या है कि ये जो भी बिजली आप बनाते हो उसके लिए आपके घर के नीचे एक बायोडायरेक्शनल मीटर लगाया जाता है, यानी कि जब बिजली बन रही है तब आप कंज्यूम कर रहे हो, लेकिन जैसे ही बिजली जीईबी की या फिर आपकी जो गवर्नमेंट की बिजली कट ऑफ हुई तो ऑटोमेटिकली जो Solar प्लांट है वो आपका शटडाउन हो जाएगा। मतलब कि उस टाइम पे ना तो बिजली बनेगी ना उस बनी हुई बिजली को आप आपके घर में यूज कर सकते हैं। It's very clear यहां पर, क्योंकि क्या है, अगर आप बिजली बनाते रहोगे, उधर से गवर्नमेंट ने बिजली कट की हुई है, तो ये जो बिजली बन रही है वो सीधे वायर एक्सटेंशन वायर के थ्रू चली जाएगी और वहां पर कुछ डैमेजेस हो सकते हैं।
और भी बहुत कुछ हो सकता है, देयर इज अदर टेक्निकलिटीज, हम उसकी तरफ नहीं जाएंगे। लेकिन यहां पर क्लियर है कि अगर आप Subsidy वाली आप ये जो ले रहे हैं, Solar प्लांट लगा रहे हैं, तो आपकी जब तक लाइट रहेगी तब तक बिजली भी बनेगी और तब तक उसको यूज भी कर सकते हैं, इसके बाद में नहीं कर सकते हैं। ऑफ ग्रिड जो है उसके अंदर अगर आप लगाते हो तो वो आप लगा सकते हो, लेकिन वो आपके खर्चे पे लगानी होगी, गवर्नमेंट उसके अंदर कोई Subsidy नहीं देती है। अभी फिलहाल जो पॉलिसी है वो ऐसी ही है। और इसके अंदर आप बाहर का जो प्लांट है, मतलब जो बाहर का पावर है, जो गवर्नमेंट का पावर होता है, वो भी आप यहां पर यूज नहीं कर सकते। तो मतलब ऐसी जगह पर ऑफ ग्रिड सजेस्ट किया जाता है जहां पर आपकी लाइट है ही नहीं, तो वहां पर आप ऑफ ग्रिड के अंदर जा सकते हैं। बाकी आप अगर टाउन में रहते हैं तो आप बट ऑब्वियस है ऑन ग्रिड में ही जाएंगे। अब दोस्तों यहां पर हम लोग अगले सवाल की तरफ जाते हैं कि चलो हमने यहां पर डिसीजन ले लिया कि मुझे Solar के अंदर जाना है, मुझे इतने किलोवाट की जो प्लांट है वो मुझे लगाना है, मुझे Subsidy कुछ इस तरह से मिल जाएगी। अब ये जो Subsidy है वो यहाँ पर दो चीज़ें चलती हैं। एक Subsidy ऐसी है कि जहां पर अगर आप गुजरात में रहते हैं, ये सबसे ज़्यादा कल्चर गुजरात में, और एक और फैक्ट आपके साथ मैं शेयर करूंगा कि पूरे इंडिया के अंदर जितने भी Solar प्लांट लगे, फॉर एग्जाम्पल कि अगर 100 Solar प्लांट लगे हैं उसमें से जो गुजरात का कंट्रीब्यूशन है दैट इज द 90%, मतलब 80 टू 90% जो Solar प्लांट लगाए जा रहे हैं आज की तारीख में वो गुजरात में लगते हैं। बाकी पूरे जो 10% या 20% जो बचते हैं वो इंडिया के अंदर है। तो सबसे ज्यादा Solar उत्पादन जो है बिजली का वो गुजरात करता है। और उसके पीछे का रीजन ये है कि यहाँ पर जो Solar लगाने वाली जो एजेंसीज हैं, जो वेंडर्स हैं, जो कंपनीज हैं, उनके साथ में जो गवर्नमेंट की जो Subsidy होती है, फॉर एग्जांपल आपका 1 लाख रुपए का बिल बना, अगर ये 1 लाख रुपए का बिल बना और उसमें Subsidy जो है वो 40% है, अगर 40,000 है तो आपको 40,000 लेस करके ओनली 60,000 का ही पेमेंट करना है। बाकी की जो Subsidy का अमाउंट है वो डायरेक्टली गवर्नमेंट से एजेंसी जो है वो लेगी। बाकी सब जगह पर शायद ऐसा नहीं है, अदर स्टेट्स के अंदर वो हर स्टेट बाय स्टेट आपको थोड़ा चेक करना पड़ेगा। बाकी सब जगह पर क्या होता है कि आपको 1 लाख रुपए पहले पूरा उसको दे देना है आपके वेंडर को, और फिर गवर्नमेंट करीबन 1 महीने से लेकर 2 महीने का टाइम उनका जो भी होगा वो लेगी, और इसके बाद में जो ऊपर का जो 40,000 रुपीज है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। सो, इस तरह से चलता है। लेकिन गुजरात के अंदर काफी बढ़िया है ये सब चीजें कि आपको Subsidy बोलेगा आपको जो गवर्नमेंट से लेना है लेते रहो, हमको तो लेस करके लगा दो। तो इस वजह से भी कहीं ना कहीं ये एक ऐसे कुछ प्लान है जिसकी वजह से लोग जागरूक हो रहे हैं और अपने घर पर Solar प्लांट लगा रहे हैं। अब दोस्तों हमने ये सब फाइनलाइज कर लिया। अब एक बात और आती है कि क्या इसमें ब्रांड्स आती है, तो जी हाँ दोस्तों, इसके अंदर काफी सारी ब्रांड्स आती हैं। और अगर मैं Solar Panel है, इसमें कंपोनेंट है जैसे कि Solar Panel है, यहाँ पर आपका इन्वर्टर लगता है। अब मेन जो चीज़ है इसके अंदर वो दो ही है, कौन कौन सा, एक तो Solar Panel और दूसरा है इन्वर्टर। अब ये जो Solar Panel है इसके अंदर बहुत सारी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग के अंदर है, लेकिन एक इसमें टर्म चलता है दैट इज द टीयर 1। अब ये जो टीयर 1 है मतलब वो सुपीरियर ब्रांड है, वो काफी अच्छी क्वालिटी की एक मतलब उनका एक स्टैंडर्ड है वो बनाती है। और वैसी बनाने वाली पूरे वर्ल्ड के अंदर जितनी कंपनियां हैं, मतलब करीबन 30 ब्रांड्स है ऐसी जो टीयर 1 टाइप बनाती है, उसके अंदर 5 जो कंपनीज है वो इंडिया की है। सो, यहां पर जो Solar प्लांट के अंदर टीयर 1 के अंदर जो रजिस्टर्ड कंपनी है दैट इज द गोल्डी, इसके बाद में विक्रम है, टाटा है, अदानी है और वारी है। तो ये इस तरह की टोटल पाँच कंपनी है जो टीयर वन में आप इसको साथ में जा सकते हो, अदर ब्रांड में भी जा सकते हो आप जाना चाहो, बट ये ब्रांड ज़्यादा प्रीफरेबल है। अब ये जो आपके पास में जो Solar Panel आती है उसके अंदर वारंटी भी कंपनी प्रोवाइड करती है। 10 साल की मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट अगर कुछ होता है तो उससे रिलेटेड वारंटी है और 25 ईयर की परफॉर्मेंस वारंटी है। मतलब ये जो पैनल आपने एक बार लगा दी तो वो करीबन 25 साल तो चलेगी ही चलेगी। और इसके बाद में जो इसके अंदर इन्वर्टर और यूपीएस जो लगते हैं उसके अंदर जो वारंटी मिलती है वो करीबन 5 साल से लेके 10 साल जैसे ही ब्रांड का आप लोगे उसके अकॉर्डिंग आपको मिलेगा। अगला सवाल ये आता है दोस्तों कि यहाँ पर चलो हमने सब ये लगा दिया, खर्चा कर दिया और यहाँ पर बिजली का उत्पादन हमारे यहाँ पे शुरू हो गया है, तो इसके अंदर बट ऑब्वियस मेंटेनेंस भी आएगा, तो मेंटेनेंस कितना आता है? सो ये जो प्रोसेस है वो बहुत ही सिंपल है, आ, बहुत ही सिंपल से लग जाती है। मेंटेनेंस की बात करें यहाँ पर तो बहुत ही कॉमन मेंटेनेंस है। सबसे पहली चीज़ तो आपको इसको डस्टिंग से बचाना पड़ेगा। अगर आपका एरिया आप कहाँ पर लोकेटेड है वो थोड़ा डिपेंड करता है यहाँ पर कि पॉल्यूशन कितना है और कितने टाइम में इसके ऊपर डस्ट जम जाती है। तो आप जितना अच्छे से इसको क्लीन रखोगे उतना प्रोडक्शन आपके लिए ज़्यादा होगा। अगर ये ज़्यादा मेला रहेगा, डस्टी रहेगा तो आपके लिए यहाँ पर प्रोडक्शन कम क्रिएट होगा, है ना। टाइम टू टाइम आपको इसको थोड़ा सा साफ और क्लीनिंग करना पड़ता है। इसके अलावा बात रही कभी कुछ चीज़ें खराब हो गई, अब इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है, बहुत ही नॉर्मल नॉर्मल सी चीज़ें, बहुत ज़्यादा इसमें कंपोनेंट है नहीं, तो नॉर्मल अगर कुछ भी खराब होता है तो यहाँ पर आप ब्रांड से ए एम सी भी ले सकते हैं जो वेंडर है, और या फिर आप उसको कॉल के ऊपर भी बुला सकते हैं, वो आपको एक बार आके देख सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस जैसा यहाँ पर कुछ नहीं है। सो दोस्तों हमारे पास में जो अगला सवाल आता है वो सवाल ये है कि आपको बिल किस तरह से आएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि गवर्नमेंट की तरफ से जो गवर्नमेंट की जो बिजली है वहां से आपको बायोडायरेक्शनल जो एक मीटर है वो आपको अलॉट किया जाता है और इस मीटर के अंदर आप कितनी बिजली का उत्पादन कर रहे हैं वो फिगर होता है और आप कितनी बिजली का कंजप्शन कर रहे हैं उसका फिगर भी होता है। अब फॉर एग्जाम्पल कि आपने 1000 यूनिट बिजली बनाई है और 900 जो यूनिट है वो बिजली वो आपने खपत करी है, मतलब आपके यहाँ पे कंज्यूम हुई है, तो आपने 100 यूनिट जो है वो एक्स्ट्रा बनाए हैं। अब ये जो एक्स्ट्रा अमाउंट है यानी कि जो यूनिट आपने एक्स्ट्रा बनाई है वो उनके पास में जमा हो जाती है और पूरे साल का जब कैलकुलेशन होता है, क्योंकि 12 महीने एक जैसे तो नहीं होते ना, कई जगह कई बार ऐसा भी होगा कि गर्मी में आप सबसे ज़्यादा बिजली बनाओगे क्योंकि उस टाइम पे धूप सबसे ज़्यादा होती है, और सर्दी के टाइम पे या फिर बारिश के टाइम के ऊपर वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, या तो वो एवरेज मैनेज हो जाएगा। अगर वो एवरेज मैनेज नहीं होता है फिर भी अगर आपने जितनी यूनिट क्रिएट करी है, बनाई है, अगर वो उनके पास में जमा है तो ईयर एंड जब वो लोग करते हैं उस टाइम पर दो रुपए के आसपास यूनिट का वो रेट कैलकुलेट करते हैं और आपको बिल के अंदर लेस कर दिया जाता है।
तो इस तरह से ये पूरा का पूरा सिस्टम काम करता है। सो, दोस्तों अगर एक किलो वाट अगर आपने यहाँ पर Solar प्लांट लगाया है तो अगर मैं उसकी कैलकुलेशन लगाऊं तो ये कैलकुलेशन डिफर करती है। आप चार्ट देख रहे हैं कुछ इस तरह से है, हर मंथ के हिसाब से है यहाँ पर। और मैं अगर एवरेज की बात करूं तो करीबन एक किलो वाट का जो Solar प्लांट है वो आपके लिए एक दिन में 3.8 यूनिट अप्रॉक्सीमेट जनरेट करता है। देखिए जब आ, मार्च जून इस टाइप के महीने आएंगे, गर्मी के टाइम पर के ऊपर पाँच यूनिट तक भी चला जाता है, साढ़े पाँच यूनिट तक भी जा सकता है। और जहां पर बारिश की बात की जाए तो वहां पर बहुत ज़्यादा कम भी हो सकता है। तो ये पूरे साल का एवरेज है कि करीबन चार यूनिट के आसपास हमारा एक किलोवाट Solar प्लांट जनरेट करता है। उसके अकॉर्डिंग अगर मैं 30 से मल्टीप्लाइड बाय करूं तो अप्रॉक्सीमेट अगर 3.8 का मैं कैलकुलेशन लगाऊं तो यहां पर 114 यूनिट हुई, मल्टीप्लाइड बाय अगर आपके यहां पर जो भी यूनिट की रेट चल रहे होंगे, एवरेज हम लोग ले लेते हैं यहां पर कि आठ रुपए के आसपास एक यूनिट का हमारा बिल बनता है, और उसको अगर मल्टीप्लाइड बाय करें तो करीबन नौ सौ रुपए के आसपास का आपका एक किलोवाट का जो प्लांट है वो यहां पर बिजली बना के देता है। तो आप इसके अकॉर्डिंग आप कैलकुलेशन कर सकते हैं कि आपके घर का बिल कितना आता है और आप यहां पर कितना Solar प्लांट लगाना चाहेंगे। और उसके साथ में एक चीज हमेशा याद रखिएगा, हमारे यहां पर घर पे हमेशा नए नए अप्लायंसेज हैं वो आते जाते हैं, और उसके साथ में जो Solar प्लांट है वो धीरे धीरे जैसे जैसे पुराना होता जाएगा उसका प्रोडक्शन धीरे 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 कम भी होता जाएगा, राइट। लेकिन उसके साथ में एक और कैलकुलेशन यहां पर लगती है कि जैसे जैसे ये कम तो होगा प्रोडक्शन, लेकिन आपका जो यूनिट का रेट है वो भी तो बढ़ेगा ना, तो ये कहीं ना कहीं आपका आसपास में क्लियर हो जाता है। सो दोस्तों अब ये हो गई कंप्लीटली थियोरेटिकल बातें। अब मैं आपको एक साइट पर लेके जाऊंगा अगले Video के अंदर, जहां पर हम कंप्लीटली समझेंगे कि ये जो Solar प्लांट है वो किस तरह से इंस्टॉल होते हैं। प्रैक्टिकली बताने की कोशिश करूंगा, सब चीजें प्रैक्टिकली समझाऊंगा, एक पूरा का पूरा डेमोन्स्ट्रेशन ले लेंगे बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिकल पूरा इंस्टॉलेशन का। सो दोस्तों अगर ये Video आपको पसंद आया हो तो Video को लाइक करिएगा। अगर मेरी जो इन्फॉर्मेशन है वो अगर आपको समझ में आई हो और लगता है किसी और को भी हेल्पफुल रहेगी तो उसके साथ में शेयर करिएगा। मिलते हैं किसी नए Video के अंदर कोई नई टाइप की टेक्नोलॉजी, नए गैजेट्स और नई बातों के साथ में। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस Video को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।